raebareli express, खबरें सबसे सटीक।
आगामी एक दिसंबर को होने वाले चुनाव को लेकर के, चाहे भारतीय जनता पार्टी की बात की जाए या समाजवादी पार्टी की बात की जाए, सभी प्रत्याशी अपने मैदान में अपनी ताकत दिखाने को तैयार हैं। अगर बात की जाए तो MLC जो स्नातक पद के चुनाव को लेकर के आज रायबरेली पहुंचे समाजवादी पार्टी के राम सिंह यादव, इनसे हम बातचीत करेंगे। राम सिंह, किस प्रकार आप ये जो चुनाव है इसको किस प्रकार आप लोग आगे देखेंगे?
ये चुनाव नौजवानों का है, स्नातकों का है। ये शिक्षा माफियाओं के कब्जे में चुनाव कई दशकों से है। इसके पहले पैंतीस साल लखनऊ विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर जी के पास था। और इस समय जो शिक्षा पर व्यापार कर रहे हैं, बड़े कॉलेजों के प्रबंधकों के पास ये अट्ठारह साल से है, जो कभी नौजवानों की मुद्दे को लेकर चाहे सदन में हो चाहे सड़क पर धरना देना हो, कहीं उनके बीच में कभी आए नहीं है लोग। उनके खिलाफ है, जिनका चुनाव है उनके बीच में होना चाहिए जो उनके रहनुमाई करे। मैं लखनऊ विश्वविद्यालय की विद्यार्थी राजनीति से मैं उनके साथ दुख और दर्द को बांटता रहा हूँ। मैं लखनऊ विश्वविद्यालय छात्र संघ का चुनाव लड़ा और जीता भी, और उनके दुख और दर्द से हर नौजवान स्नातकों से मैं भली बात परिचित हूँ और मैं उनकी आवाज़ बनकर हमेशा सदन में उठाने का काम करूँगा। और हमारा नेता माननीय अखिलेश यादव जी और माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने हमेशा नौजवानों के लिए, शिक्षकों के लिए, स्नातकों के लिए, बेरोजगारों के लिए हमेशा काम किया। और हमारे नेता का सपना था कि समान शिक्षा लागू हो। जिस कॉलेज में डीएम का बेटा पढ़े उसी कॉलेज में मंत्री के बेटा पढ़े, उसी कॉलेज में उस कॉलेज के चपरासी के भी लड़का पढ़े। एक सिलेबस हो, एक किताब हो, एक पढ़ाई हो, सब में एक ही तरह के टीचर हो, तो कहीं ना कहीं शिक्षा का बाजारीकरण, व्यवसायीकरण में रुकावट होगी और भ्रष्टाचार में भी काफ़ी रुकावट होगी।
इन सब चीज़ को लेकर के आप किस प्रकार दमखम अपना दिखाएंगे, क्योंकि अब एक दिसंबर ज़्यादा दूर नहीं रहा है, तो सात ज़िलों का ये चुनाव होना है, किस प्रकार आप, आगे आप लोग समाजवादी पार्टी के संदेश को लेकर के आप कैसे इसको आगे करेंगे?
समाजवादी केवल एक महीना दो महीना चुनाव नहीं लड़ते हैं। समाजवादी के लोग हमेशा सड़कों पर, चाहे सरकार में हो चाहे विपक्ष में हो, हमारा नेता कहते हैं कोई भी बोले आप आप आवाज़ उठा सकते हो। हम लोग हमेशा सड़कों पर लड़ते हैं और मैं आज से नहीं लड़ रहा हूँ, मैं राम सिंह राणा हूँ।
छात्र राजनीति चौबीस साल हो गए नौजवानों के बीच में रहते हुए, उनकी लड़ाई लड़ते हुए। मेरे पास नौजवानों और समाज के हम उस दबे हुए व्यक्ति की लड़ाई लड़ते हुए चौबीस पच्चीस साल हो गया और लगातार मैं लड़ता हूँ उनके बीच में। मैं, मेरा परिचय कोई प्रत्याशी के रूप में अब हुआ है, मगर मैं लड़ने का परिचय शुरू से ही है हमारा। मैं आज थोड़ी लड़ता हूँ कि चुनाव आ गया, अब छः महीने छः साल चुप हो जाऊँ और चुनाव एक महीना आया तो रुपए पैसे लगाकर और अपने लोगों को लगाकर और उनके बीच में चीज़ों को पहुंचाकर प्रलोभन देके छोटी छोटी बताइए हमारे वोटरों से, हमारे वोटर इतने कॉलेज बनवा दिए, वोटरों के दम पे इतने कॉलेज बनवा लिए। आज कोरोना काल में कॉलेजों की ज़रूरत पड़ी, उनको, उनके लिए दरवाज़ा नहीं खोले। एक भी गरीब गरीब भी एक भी अभिभावक के बच्चे को पढ़ाने की कोशिश उन्होंने नहीं किया, उल्टे ही उनसे फीस लेने की कोशिश किया और दबाव की बनाया उनके ऊपर। आज वक्त था उनको सेवा करने के लिए समाज का, इन्होंने नहीं किया। और जब टिकट लेना हो तो कप प्लेट बांट देते हैं, प्रलोभन देते हैं और फिर चुनाव। इसी की लड़ाई है कि शिक्षा और चिकित्सा हर व्यक्ति का मूल अधिकार है, उसको मिलना चाहिए।
इस बीच सबसे बड़ी चीज़ कोरोना काल में अगर देखा गया तो जो भी युवा नौकरी पे थे उन्हें हटा दिया गया और युवा जो बेरोजगार हैं उस उनको लेकर के आप किस प्रकार आगे लड़ाई लड़ेंगे, क्योंकि सबसे बड़ा मुद्दा ये है उत्तर प्रदेश का या पूरे देश का।
यही मैं बताना चाह रहा हूँ कि शिक्षा और चिकित्सा हर व्यक्ति का मूल अधिकार है और दोनों का बड़ा व्यापार हुआ है। अगर आप एक मजदूर जाएंगे लेने तो वो भी बहुत महंगा मिलता है, मगर एक पढ़ा लिखा PhD, NET qualified, MBA, BTech, MTech किया हुआ बच्चे को आप जाएंगे लेने तो बहुत कम पैसे में वो ऑफिस में आपकी नौकरी करता है, जिससे उसका किराया भी नहीं निकलता है। हमारी बहनें इतनी पढ़ी लिखी हैं, बहुत कम पैसे में ऑफिसों में जाके काम कर रही हैं। इन अधिक इंटेलिजेंट आज के बच्चे इतने पढ़े लिखे हैं। आज नौजवानों को मैं बधाई देना चाहता हूँ आपके टीवी से कि ये इतनी पढ़े लिखे, इतना दिमाग उनका तेज है, उनके पास कोई रोजगार नहीं है, वो बैठ के ऑफिस में काम कर रहे हैं। किसी ये जो शिक्षा के व्यापार कर रहे हैं, उनसे अच्छी पढ़ाई लेकर, शिक्षा लेकर वो बेच रहे हैं और अधिक फीस वसूलते हैं। उन्हीं की उनके विद्वता से उस शिक्षा को बेचते हैं और अच्छे फीस वसूलते हैं। बड़ी बड़ी बिल्डिंगें तैयार किए, कॉलेजों की संख्या बढ़ा ली और उनको देते नहीं। कोरोना काल में बेरोजगार जो कम पैसे के शिक्षक शिक्षक थे, जो जाके स्कूल में पढ़ा के किसी तरह से अपने मान सम्मान को बचाए थे, उनसे रोजी रोटी नहीं चलती थी, मान सम्मान को बचाए थे। इस कोरोना काल में इन लोगों ने फीस लिया ये बड़े बड़े कॉलेज के मालिक हैं जो हमारे वर्तमान MLC भी हैं, उनकी बात आपके चैनल ने दिखाया, कई बार दिखाया कि अभिभावक मारपीट अभिभावक से कर किए लोग, धरना दिए लोग फीस के लिए, नाम काट दिए बच्चों का, मगर उन शिक्षकों को ये पैसा असूले पैसा मगर पैसा नहीं दिए। इसी खिलाफ लड़ाई कि हमसे लोग कमाते हैं, क्या बेरोजगार नौजवान पढ़े स्नातक, क्या ये किसी व्यापारी का, ठेकेदार का और शिक्षा माफियाओं का हथियार है, व्यवसाय का हथियार है क्या? ये नौजवान हथियार नहीं है। वो जब चाहे जैसे चाहे उसको मोड़ दिया। आज इस देश में नौजवानों की संख्या सबसे ज़्यादा है, जब चाहे जिसकी सरकार चाहे वो बदल दी है। ये तो छोटा पद है।
तो इस बीच उप उपचुनाव हुए सात जिलों में उत्तर प्रदेश में, वहाँ पे समाजवादी पार्टी की एक सीट रही, बाकी बीजेपी की रही। तो इस बीच कैसे समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश की जो सात जिले में इधर उप आप लोगों के MLC पद का चुनाव, कैसे आप लोग इसमें बीजेपी?
हम लोग के सारे सीटों पर देखिए, हम लोग वोटों का ग्राफ बढ़ा है, समाजवादी के वोटों का ग्राफ बढ़ा है। ये लोग को वोटों की संख्या घटी है, ये सत्ता में इनका घटी है।
नहीं तो आपको सीट तो एक ही मिली ना।
न, जितना हमने लड़ा उससे हमसे जीता, और हमारी वोटों की संख्या देखिए बढ़ी है, आम जनता में देखिए वोटों की बढ़ी है, इनका घटा है, ये सत्ता में तो भी घटा है।
हम्म।
और ये लोग तो क्या कहाँ से क्या क्या नहीं कर देते हैं, और ये सत्ता में है, कुछ भी कर रहे हैं, सारे मैसेंजर इनके हाथ में है। हमारे चुनाव में कितना दबाव बना रहे हैं, तो ये कुछ भी कर सकते हैं। आप देखिए आम जनता के बीच में जब 22 में बक्सा खुलेगा और 22 में चुनाव होगा तो देखिएगा परिवर्तन कैसे बदलता, किसको मुख्यमंत्री, आज की जनता में सर्वे कर लीजिएगा कि मुख्यमंत्री किसको लोग पसंद करते हैं, अखिलेश यादव जी को पसंद करते हैं।
तो ये थे राम सिंह राणा जिन्होंने लगातार जो बीजेपी पे जो है जमकर निशाना भी साधा और इन्होंने बताया कि जो आगामी एक दिसंबर को उनके चुनाव होना है उसको लेकर के दमखम की जरूर लड़ाई रहेगी। केशव शुक्ला, express, रायबरेली।